हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी फ्रेंड सुधा। Sudha's Home में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बहुत ही टेस्टी लाजवाब नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूं। यह नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रंची एंड टेस्टी लगता है। आप भी फ्रेंड्स इस नाश्ते की रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि यह नाश्ता आपको कैसा लगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने लिया है नॉन स्टिक पैन। अब हम सबसे पहले इसमें एक कप के करीब पानी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, मेजरमेंट के लिए आप कोई सा भी कप या बॉल सेट कर लें। पानी ऐड करने के बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर देंगे और अब इसमें हम आधा चम्मच जीरा ऐड कर देते हैं। जीरे के बाद इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। इसके बाद इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर देते हैं। हरी मिर्च के बाद हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कसूरी मेथी को डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। तो ये हमने एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी ली है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसको ना डालें। इसके बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन को आप फ्रेंड्स बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है। अब इसे हम उबाल आने देंगे। तो इसमें उबाल आने लगा है, तो ये आप देख सकते हैं। पानी में उबाल आने के बाद हम इसमें एक कप चावल का आटा ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इसी कप से हमने पानी का मेजरमेंट लिया था, उसी कप से हम चावल का आटे का मेजरमेंट लेंगे। फ्रेंड्स, मेजरमेंट का आप खास ध्यान रखें। जिस चीज़ से आप पानी का मेजरमेंट लें उसी चीज़ से आप चावल का आटे का मेजरमेंट लें। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिलने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। तो अभी इसे हम ढक देते हैं। ढकने से यह चावल का आटा अच्छे से फूल जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चावल का आटा अच्छे से फूल गया है, अच्छी भाप बन गई है। भाप में ये चावल का आटा अच्छे से फूल जाता है। अब फिर से हम इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन नहीं है तो आप कोई सा भी स्टील के बर्तन में इस डो को प्रिपेयर कर सकते हैं। और अब इसमें हम दो चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल को ऐड कर देंगे। अगर आप स्टील के बर्तन में इस डो को प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप पहले ही ऑयल को डाल दें। अब ऑयल को हम डो में अच्छे से मिला देंगे। फ्रेंड्स, इस समय अगर आपको ऐसा लगे कि यह डो आपका बहुत ही सूखा सूखा है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालकर इस डो को प्रिपेयर कर लें। फ्रेंड्स, chawal ke aate se bne namakpare खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। जैसे हम मैदा से बनी मठरी को बनाकर तैयार करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हम इस डो से नमक पारे बनाकर तैयार करेंगे। तो ये डो हमारा छूने लायक हो गया है। जब आपको ऐसा लगे कि यह डो छूने लायक हो गया है तो आप इसे हाथ से मसल मसल कर गूंथ कर तैयार कर लें।
और इस डो को हम तब तक गूँथेंगे जब तक ये स्मूथ नहीं हो जाता। जब ये स्मूथ डो बनकर तैयार हो जाए, उसके बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और अपने स्वाद अनुसार इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। तो हमने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे और इसका स्मूथ डो बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपको ऐसा लगे कि डो आपके हाथ पर चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा ऑयल हाथ पर और लगा लें और स्मूथ डो प्रिपेयर कर लें। तो ये डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट लगकर तैयार हो चुका है। अब इस डो को हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे और इसकी बड़ी बड़ी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस डो को हम हाथ से मसल मसल कर इसकी चिकनी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से लोई प्रिपेयर हो जाती है। तो ये आप देख सकते हैं, ये एकदम चिकनी लोई हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरी लोई भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये दूसरी लोई भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो ये हमने चकला लिया है, चकले को हम चिकना कर लेते हैं। तो आधा छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल डालने के बाद हम अच्छे से चकले को चिकना कर लेंगे। लोई भी हमारी अच्छे से चिकनी है। अब इसको हम बेल लेंगे। इसको हमें पोलाइटली स्लोली स्लोली बेल कर तैयार करना है। और फ्रेंड्स, जब आप इसको इस तरह से बेलना शुरू करोगे तब ये साइड से फटने लगेगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये डो हमने chawal ke aate से बनाकर तैयार किया है। ये कोई मैदा का डो नहीं है, इसलिए ये साइड से फटेगा। तो आप इस तरह से उंगलियों से इसे प्रेस करते जाएं, इस तरह से ये जोड़ते जाएं और इसे किनारियों से बेलते जाएं। अब हम डो को उठाकर नहीं बेलेंगे, इस चकले को घुमाते हुए बेलेंगे। और इसको ना ही हम ज़्यादा मोटा बेलेंगे ना ही ज़्यादा पतला बेलेंगे, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बेल कर तैयार करेंगे। जैसे हम मैदे से बनी मठरी को बनाकर तैयार करते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हम इस chawal ke aate से बनी मठरी को बनाकर प्रिपेयर करेंगे।
तो ये हमने चकले को घुमाते हुए इसे किनारी से बेलते हुए इस सीट को बनाकर तैयार कर लिया है, ये आप देख सकते हैं।
अब इसे हम नाइफ से या फिर कटर से काट देंगे। अभी आप देख सकते हैं जो इसकी साइड फटी फटी है, पहले हम इसको अलग कर देंगे ताकि मठरी की किनारी हमारी फटी फटी ना आए। फ्रेंड्स, ये नमक पारे की रेसिपी अगर आपको ज़रा सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो हमने साइड से सारी फटी फटी किनारियों को अलग कर दिया है। अब इसे हम लंबा लंबा कट कर लेंगे। लंबाई हम अपनी पसंद से थोड़ी छोटी थोड़ी मोटी काट कर तैयार कर सकते हैं। अब इसको हम तीन भागों में फिर से डिवाइड कर देंगे। तो इस तरह से ये chawal ke aate से बने नमक पारे बनकर तैयार हो चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि इस नमक पारों को बनाना कितना आसान है। आप भी फ्रेंड्स इस नमक पारे की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये नमक पारे खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी एंड टेस्टी लगते हैं।
तो ये नमक पारे हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो बिल्कुल उसी तरह से हम अपने ये सारे नमक पारे बनाकर तैयार कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, जैसे हमने पहले वाली सीट को बनाकर तैयार किया था, बिल्कुल उसी तरह से हम बेल कर दूसरी सीट भी बनाकर तैयार कर लेंगे और साइड से किनारियों को हटा देंगे और इसे भी हम मटरी की तरह तीन भागों में डिवाइड कर लेंगे। अगर आप इसको थोड़ा लंबा रखना चाहते हैं तो थोड़ी लंबी भी मटरी बनाकर तैयार कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। सो फ्रेंड्स, देखा आपने इस चावल से बने आटे की मटरी को बनाना कितना आसान है। अब हम इन नमक पारों को तलते हैं। तो तलने के लिए हमने पहले ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल अच्छा गर्म हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। नमक पारे तलने के लिए ऑयल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए, ना ही वो ज़्यादा गर्म हो ना ही ज़्यादा ठंडा हो। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इन नमक पारों को तल कर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, एक बार में जितने कढ़ाई में आपके नमक पारे आ जाएं उतने आप इस कढ़ाई में ऐड कर दें और इन्हें मीडियम फ्लेम पर तलने दें। एक से दो मिनट फ्राई होने के बाद हम इन्हें अलट पलट करेंगे। क्योंकि फ्रेंड्स, नमक पारों को तलने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे और इन्हें हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इन पर अच्छी सी गोल्डन ब्राउन चित्ती नहीं आ जाती।
तो अब हम नमक पारों को अलट पलट करते हुए अच्छी गोल्डन ब्राउन चित्ती आने तक फ्राई करेंगे।
नमक पारे फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें हम एक सेपरेट प्लेट में निकाल लेंगे। आवाज़ सुनकर ही आपको पता चल जाएगा कि ये नमक पारे कितने क्रिस्पी एंड टेस्टी बने हैं। बिल्कुल इसी तरह से हम ये सारे नमक पारों को तलकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये नमक पारे कितने क्रिस्पी एंड टेस्टी बने हैं। आप भी फ्रेंड्स इस तरीके से एक बार इस नमक पारे की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए कि आपको ये मेरे नमक पारे के नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। सो फ्रेंड्स, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं हम एक और नए नाश्ते की वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching my video.